Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। International Relations के current affairs के रिवीजन का ये हमारा नौवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम मई महीने के International Relations के current affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का first important article South Asian Climate Outlook Forum के बारे में है, SASCOF। हाल ही में कंसेंसस रिपोर्ट SASCOF 19 की रिलीज की गई है। सभी देश आपस में कंसेंसस बना के एक रिपोर्ट पब्लिश करते हैं। ये जो रिपोर्ट है उसमें कुछ इंफॉर्मेशन पब्लिक हुई है जिसके बारे में इस आर्टिकल में बात की गई है कि जो साउथ एशियन कंट्रीज हैं, जो मानसून सीजन आने वाला है, वहां पर नॉर्मल या अबव नॉर्मल रेनफॉल देखने को मिलेगी। तो ये तो बात निकल के आई इस रिपोर्ट में। अब ये फोरम है क्या? ये क्लाइमेट एक्सपर्ट्स का फोरम है। कई सारे देश यहां पर खुद को रिप्रेजेंट करते हैं। दो हज़ार अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान। इनको कुछ एक्सपर्टीज मिलती है बॉडीज की, like World Meteorological Organization, Regional Integrated Multi Hazard Early Warning System, Japan Meteorological Agency, Korean Meteorological Administration. ये सभी लोग मदद करते हैं, टेक्निकल एक्सपर्टीज देते हैं इस फोरम को। यहां पर देखिए जो साउथ एशियन नेशंस हैं वो इसकी मीटिंग कंडक्ट करते हैं। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर 2010 से ही ये रिपोर्ट्स वगैरह रिलीज की जा रही हैं। जो कंसेंसस है वो सीजनल क्लाइमेट इंफॉर्मेशन के बेसिस पर होता है। उसका इस्तेमाल सभी कंट्रीज अपने यहाँ नेशनल आउटलुक तैयार करने के लिए करते हैं, तैयारी कर लेते हैं कि हाँ अगर ऐसा कुछ होने वाला है तो उसके लिए हम खुद को प्रिपेयर कर लें। हमारा next article Asian Development Outlook 2021 के बारे में है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने इस आउटलुक को रिलीज किया है। ये एक एनुअल इकोनॉमिक रिपोर्ट है जहां पर एशियन डेवलपमेंट बैंक में जो भी मेंबर कंट्रीज हैं उसमें जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके ऊपर इस रिपोर्ट को रिलीज किया जाता है। एनालाइज किया जाता है उनके इकोनॉमिक और डेवलपमेंट इश्यूज को, जो भी एशिया के देश हैं। क्या निकल के आया इंडिया के बारे में? ये कहा गया कि इंडिया की जो जीडीपी है वो 11% के पेस को पकड़ेगी 2021-22 के इकोनॉमिक ईयर में। हालांकि डेफिनेटली उन्होंने इस इवैल्यूएशन में इस समय जो इंडिया फेस कर रहा है कोविड नाइनटीन का सर्ज, उसको कैलकुलेट नहीं किया होगा। 2022-23 में उन्होंने कहा कि जो ग्रोथ होगी वो मॉडरेट होगी 7% की। हालांकि ओवरऑल Economy का जो साइज है वो 2020-21 में 8% तक कॉन्ट्रैक्ट किया है, ये भी इन्होंने बताया। अगर बात करें एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में तो 19 दिसंबर 1966 को इसे एस्टैब्लिश किया गया था वर्ल्ड बैंक की तर्ज पे। फिलीपींस के मनीला में हेडक्वार्टर है, 68 मेंबर कंट्रीज हैं। इसे ऑब्जर्वर स्टेटस भी दिया गया है यूनाइटेड नेशंस में। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर था जब इसे फाउंड किया गया था। ये सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट एशिया में प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। 2019 के दिसंबर में पांच जो बड़े शेयर होल्डर्स हैं उनका बारे में बता देता हूं। जापान और यूएस 15.6% पे टॉप पर है, उसके बाद Republic of China 6.4%, India 6.3%, then Australia 5.8%। हमारा next article United Nations High Commissioner for Refugee के बारे में है। मणिपुर के हाई कोर्ट ने अभी 7 म्यांमार नेशनल्स को अलाउ कर दिया है जो इंडिया में चोरी छुप के आए थे, क्योंकि म्यांमार में मिलिट्री कूप हो गया है, वहां पे मिलिट्री ने सत्ता पर खुद को काबिज कर लिया है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो थ्रेट फील कर रहे हैं, जिनकी जान को खतरा है, वो अलग अलग जगहों पे जाके जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं। उसी क्रम में ये सात लोग छुपकर भारत में आ गए थे। उन्होंने अभी रिफ्यूज मांगा है और हाई कोर्ट ने उन्हें अलाउ कर दिया है कि वो दिल्ली तक आ सकते हैं ट्रैवल करके और यूएनएचआरसी से प्रोटेक्शन मांग सकते हैं, United Nations High Commissioner for Refugees से। देखिए, समझने वाली बात यह है कि इंडिया यूएन रिफ्यूजी कन्वेंशन की पार्टी नहीं है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जिनको इंडिया ने फॉलो किया है। लाइक इंडिया पार्टी है Universal Declaration of Human Rights of 1948 का, इंडिया पार्टी है International Covenant on Civil and Political Rights of 1966 का। इसके अलावा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल भी है, आर्टिकल 21, जो कि protection of life and personal liberty की बात करता है। ध्यान दीजिएगा कि ये आर्टिकल केवल इंडियन नेशनल्स के लिए भी ही नहीं है, बल्कि फॉरेन नेशनल्स को भी अवेलेबल है। सुप्रीम कोर्ट ने कई दफ़ा इसको एक्सप्लेन भी किया है। इससे ये साफ है कि इंडिया नॉन रिफॉलमेंट का जो राइट होता है किसी भी रिफ्यूजी का, उसको डिनाई तो नहीं करेगा। अब ये नॉन रिफॉलमेंट का मतलब क्या है? 1951 के रिफ्यूजी कन्वेंशन में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रावधान किया गया है, that is principle of non refoulement. इसमें यह कहा गया है कोई व्यक्ति अगर जान बचा के किसी दूसरे देश में गया है तो वहां की सरकार उसे वापस से उस देश में नहीं भेजेंगे जहां पर उसकी जान को खतरा हो या उसकी लिबर्टी को खतरा हो। तो इंडिया आर्टिकल 21 को संज्ञान में लेकर राइट टू नॉन रिफॉलमेंट को एक्सेप्ट कर लेता है। अगर हम यूएनएचआरसी की बात करें तो यूएन की एजेंसी है जो रिफ्यूजीज के लिए, डिस्प्लेस्ड पीपल के लिए, स्टेटलेस पीपल के लिए वर्क करती है। मैंडेट क्या है? ये मदद देते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं रिफ्यूजीज को, ऐसे लोगों को जिन्हें जबरदस्ती किसी थ्रेट में डालकर किसी दूसरी जगह पर डिस्प्लेस कर दिया गया, और स्टेटलेस पीपल को। अगर कोई व्यक्ति असाइलम लेना चाहता है तो उसे सेफ रिफ्यूज दिलवाना, अगर कोई व्यक्ति वापस से अपने देश में जाना चाहता है तो सेफली उसे वहां पे भेजने में मदद करना और उसका लोकल इंटीग्रेशन करवाना, ये सारा इनका काम है। 1950 में इसे बनाया गया था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत सारे मिलियंस ऑफ नंबर में यूरोपियंस अपने घरों को छोड़कर सेफ जगहों पर भाग गए थे, उन्हें वापस से लेकर आना, रीइंटीग्रेट करना, ये काम इन्होंने किया। 2020 में इनकी सेवेंटियथ एनिवर्सरी भी थी। चूंकि इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के डिस्प्लेस्ड लोगों के लिए, तो नोबेल पीस प्राइज भी इनको मिला था। 135 देशों में 17,324 पर्सनल्स वर्क करते हैं। स्विट्जरलैंड के जिनेवा में हेडक्वार्टर है। पैसा कहाँ से आता है? वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन से आता है। 86% जो भी पैसा इनके पास आता है वो गवर्नमेंट और यूरोपियन यूनियन के वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन से ही आता है। Article G seven foreign minister summit के बारे में है। हाल ही में हमारे external affairs minister S Jaishankar ji four day visit पर गए। कहाँ? लंदन में। किस लिए गए? उन्हें पार्टिसिपेट करना था जी सेवन की फॉरेन मिनिस्टर्स मीट में। तो क्या इंडिया जी सेवन का पार्ट है?
क्योंकि इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर को इनवाइट किया गया? बिल्कुल नहीं, इंडिया जी सेवन का पार्ट नहीं है। इंडिया को एक गेस्ट कंट्री के रूप में वहाँ पर इनवाइट किया गया था। तो क्या इंडिया एकमात्र अकेला ऐसा देश था जिसको वहाँ पर इनवाइट किया गया? ऐसा भी नहीं है। इंडिया के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया और साउथ कोरिया को भी गेस्ट कंट्री के रूप में इनवाइट किया गया था। जी सेवन की जो समिट इस साल है उसका ऑब्जेक्टिव ये था कि दुनिया भर में जो एक फाइट चल रही है कोविड नाइन्टीन के खिलाफ, उसको और बेहतर तरीके से सही किया जाए, ग्रीनर और ज़्यादा प्रॉस्परस फ्यूचर को क्रिएट करने की कोशिश की जाए। यहाँ पर देखिए जो समिट है उसमें ये तीन गेस्ट कंट्रीज रही, ये तो हमने देख ही लिया। जी सेवन के बारे में बात करें तो इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 1975 में इसे फाउंड किया गया था। ये कॉमन इंटरेस्ट के इश्यूज डिस्कस करते हैं जो ग्लोबल इकोनॉमिक Governance रिलेटेड हो सकते हैं, Internal Security और एनर्जी पॉलिसी से भी रिलेटेड हो सकते हैं। तो जी सेवन में कौन से सात देश हैं? जैसे कि बात हो रही थी कि इंडिया तो नहीं है, तो सात देश हैं US, UK, France, Germany, Italy, Canada और जापान। ध्यान दीजिएगा कि जी सेवन पहले जी एट हुआ करता था। जब जी एट था तो आठवां देश कौन सा था? रशिया हुआ करता था। लेकिन 2013 में रशिया ने अटैक किया यूक्रेन के ऊपर और क्रीमिया को एनेक्स कर लिया, तो 2014 में रशिया को बाहर कर दिया गया, तो जी एट जी सेवन बन गया। जी सेवन कोई ऑफिशियल या फॉर्मल एंटिटी तो है नहीं, इसीलिए इनके पास कोई लेजिस्लेटिव या अथॉरिटेटिव पावर नहीं है। ये आपस में डिस्कस करते हैं। पॉलिसीज जो रिकमेंड की जाती हैं उन्हें अगर कोई देश ना भी माने तो उसमें कोई बाइंडेशन क्रिएट नहीं किया जा सकता। देखिए प्लान तो ये भी चल रहा है कि डी टेन ग्रुप बनाया जाए, D ten group of countries. ये प्रपोजल यूके के प्राइम मिनिस्टर ने रखा था कि जी सेवन को हम कन्वर्ट कर दें डी टेन में। डी टेन का मतलब होगा दस लीडिंग डेमोक्रेसीज। और प्लान वही है कि ये जो तीन लोग अभी इनवाइट किए गए हैं, ऑस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया और इंडिया, इनको भी मेंबर बना लिया जाए तो ये दुनिया की दस डेमोक्रेसीज हो जाएंगी, एक अच्छा सा ग्रुप बन जाएगा।
ग्लोबल इनोवेशन पार्टनरशिप के बारे में। कैबिनेट ने हाल ही में मंजूरी दे दी है एक एमओयू जो इंडिया और यूके के बीच में हुआ है ग्लोबल इनोवेशन पार्टनरशिप को लेकर। ये पार्टनरशिप किस बात को लेकर है, तो ये कोशिश करेगी एक ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार करने की जिससे कि जो इंडिया के इनोवेटर्स हैं वो किसी तीसरी कंट्री में, इंडिया या यूके में तो आप कर ही सकते हैं, इसके अलावा let's say आपको इजिप्ट में अगर कोई, अ, आपने कोई इनोवेटिव रिसर्च किया है जिसको आपने प्लान किया है, कोई एक प्रोडक्ट है आपका जिसको आप वहाँ इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, वहाँ बेचना चाहते हैं या वहाँ उसको डेवलप करना चाहते हैं, तो वहाँ की अपॉर्चुनिटीज़ के लिए भी ये एक पार्टनरशिप उनको ऑप्शंस देगी कि इंडिया के इनोवेटर्स थर्ड कंट्रीज में जाके भी एक इकोसिस्टम का फ़ायदा उठा के वहाँ भी नई चीज़ें डेवलप कर सकते हैं। इसमें फोकस स्पेसिफिकली होगा सोशल डेवलपमेंट गोल्स पे, यानी अगर कोई ऐसा आपका इनोवेटिव प्रोडक्ट है जो कि पोल्यूशन से लड़ने में काम आ सकता है या जो डेवलपमेंट गोल हैं दुनिया के इसको हासिल करने में मदद कर सकता है, तो उस पर विशेष फंडिंग प्रोवाइड की जाएगी। तो जब भी कोई इनिशियली इनोवेटर आता है, कोई चीज़ नई इनोवेट करता है, तो उसको क्या चीज़ चाहिए होती है सबसे पहले कि वो जब बेसिक फेज में होता है उसको थोड़ी सी सीड फंडिंग चाहिए होती है ताकि वो एक प्रोटोटाइप बना सके या अपने बिजनेस को स्केल अप कर सके। एक पहला उदाहरण, एक नमूना बनाएंगे उसके और उसके लिए और ज़्यादा प्रोडक्शन कैपेसिटी बन पाए, तो इसके लिए सीड फंडिंग चाहिए होती है, ग्रांट्स चाहिए होते हैं, इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है, वो सभी इसमें प्रोवाइड की जाएगी इंडियन एंटरप्रेन्योर्स को और इनोवेटर्स को, ताकि वो अपनी चीज़ों को टेस्ट कर सकें, स्केल अप कर सकें और मार्केट में उतार सकें। ये इसके अलावा एक ओपन ई मार्केट प्लेस खोलेगा, ई बाजार, ताकि क्रॉस बॉर्डर इनोवेशन ट्रांसफ़र हो सके। यानी जो भी असेसमेंट होगी उसमें ट्रांसपेरेंसी आएगी, अकाउंटेबिलिटी आएगी और कोशिश की जाएगी कि ऑनलाइन मार्केट प्लेस के थ्रू भी अगर कोई ट्रांसफर्स हो सकते हैं इनोवेटिव टेक्नोलॉजी के या प्रैक्टिसेस के, तो वो भी किए जाएंगे।
कल वर्ल्ड फूड प्राइस इंडेक्स के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग फूड के प्राइसेस 11वें महीने में लगातार बढ़े हैं। अप्रैल के महीने का ये डेटा हमारे पास आया है। मई 2014 के कंपैरिजन में हम देखें तो ये अभी तक का हाईएस्ट प्राइस है। क्या है ये वर्ल्ड फूड प्राइस इंडेक्स? दुनिया भर में खाद्य पदार्थों की कीमतों का क्या हालचाल है वो हमें इस इंडेक्स से पता चलता है। तो कौन निकालता है ये इंडेक्स? एफ ए ओ ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। फुल फॉर्म है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। कब बनाया गया था इस इंडेक्स को? 1996 में, ताकि दुनिया में जो एग्रीकल्चर कमोडिटी मार्केट है हम उसे मॉनिटर कर सकें। पर्पस क्या है? देखिए, खाद्य पदार्थों की चीजें में जो कीमतें हैं वो लगातार बदलती रहती हैं, मतलब हर दूसरे तीसरे आपको चेंजेस दिखते हैं। ये मंथली चेंजेस को ट्रैक करता है इंटरनेशनल लेवल पे। जैसे हमारे यहाँ C P I, W P I होता है, वैसे ही इंटरनेशनल लेवल पे फूड कमोडिटीज में क्या उनके प्राइसेस में चेंज आ रहा है, बास्केट ऑफ कमोडिटी ले लेते हैं और फिर इवैल्यूएशन कर लेते हैं, पता चल जाता है बढ़ रहा है कि घट रहा है। कमोडिटीज में cereals, vegetables, dairy product, meat product, sugar, ये सब इवैल्यूएशन में लिए जाते हैं। कुल मिला के 5 ग्रुप ऑफ कमोडिटीज को इवैल्यूएशन में लिया जाता है और बेस ईयर 2014-16 ऑप्ट किया गया है। एफ ए ओ की बात करते हैं, स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशंस की। इंटरनेशनल लेवल पे हंगर को डिफीट करने का ये प्रयास कर रहे हैं। 1945 में बनाया गया था, इटली के रोम में हेडक्वार्टर्ड है। ये कुछ रिपोर्ट्स पब्लिश करते हैं। World state of forest report, Sophia और SOFI, state of world fisheries and aquaculture Sophia है, और सोफी है state of food security and nutrition in world. इनके कुछ इनिशिएटिव भी हैं। GIAS, globally important agriculture heritage system, C A C, codex Alimentarius commission, इस पर हमने एक आर्टिकल भी डिस्कस किया था, और tree, tree cities of the world programme, इस पर भी हमने आर्टिकल डिस्कस किया था। अभी हाल ही में इंडिया की एक सिटी को ट्री सिटीज में शामिल किया गया है। कौन सी सिटी है आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, डिस्कस किया था हमने अगर आपको याद हो तो। हमारा next article world food price के बारे में है।
2021 का वर्ल्ड फूड प्राइज मिला है शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेट को। ये इंडियन डिसेंट की एक महिला है, हालांकि ये सिटीजन डेनमार्क की हैं। काफी प्रेस्टीजियस प्राइज है ये। World food world food prize foundation इस अवार्ड को देता है अगर किसी व्यक्ति ने दुनिया में जो फूड क्राइसिस है उसे कम करने के लिए कोई भी कंट्रीब्यूशन दिया है, फूड की क्वांटिटी, क्वालिटी, अवेलेबिलिटी को बेहतर करने के लिए, किसी भी फील्ड में, कोई भी हर फील्ड कवर है, मतलब plant, animal, soil science, food science, technology, nutrition, rural development, आप कुछ भी ऐसा काम कर दो जिससे दुनिया में फूड क्राइसिस को कम करने में मदद मिले तो आप ये अवार्ड ले सकते हैं। कौन एलिजिबल है? कोई भी एलिजिबल है, बिना किसी रेस, रिलीजन, नेशनैलिटी या फिर पॉलिटिकल बिलीफ के, मतलब किसी भी व्यक्ति को ये अवार्ड मिल सकता है। दो लाख पचास हजार डॉलर का कैश प्राइज दिया जाता है। नॉर्मन ई बोरलॉग, आपने इनका नाम सुना होगा, इन्हें फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है। 1970 में इन्हें नोबेल पीस प्राइज भी मिला था। उन्होंने ही वर्ल्ड फूड प्राइज को स्टार्ट किया था। 1986 में जनरल फूड कॉर्पोरेशन के साथ एक स्पॉन्सरशिप इनको मिली थी, जिसके बेसिस पे इस प्राइज को स्टार्ट किया गया था 1986 में। और 1987 में फॉर द फर्स्ट टाइम इस प्राइज को दिया गया था एम एस स्वामीनाथन जी को, जिन्हें इंडिया में फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन के नाम से पुकारा जाता है। इसे फूड एंड एग्रीकल्चर का नोबेल प्राइज भी कहा जाता है।
राइट। अगला इंपॉर्टेंट आर्टिकल कोवैक्स प्रोग्राम के बारे में बात करता है, जो कि यूएस द्वारा डिसाइडेड है कि 80 मिलियन वैक्सीन डोजेस कोवैक्स प्रोग्राम के अंतर्गत वो देंगे। तो भाई यूएस में ऑलरेडी बहुत सारी वैक्सीन एडिशनल पड़ी हुई है, उन्होंने बहुत सारी एक्वायर कर रखी थी, खरीद रखी थी। तो कोवैक्स प्रोग्राम चलाया गया था कुछ एनजीओज, कुछ ग्लोबल बॉडीज़ के द्वारा कि भाई जो देश वैक्सीन अफोर्ड नहीं कर सकते उनको भी सस्ते दरों पर वैक्सीन पहुंचाई जा सके। तो ये स्थापना इस कोवैक्स प्रोग्राम की इसी साल, पिछले साल अप्रैल में हुई और डब्ल्यू एच ओ, C P I, Gavi और यूनिसेफ जैसे संगठन ने इसको मिलकर स्टैब्लिश किया गया। इसका काम है कि जैसे बड़ी बड़ी संगठन एन जी ओ जैसे Bill Melinda Gates Foundation, UNICEF, World Bank, इन सब ने इसको फंडिंग प्रोवाइड की कि ये बहुत सारी वैक्सीन पहले से खरीद रहे थे जब वो डेवलप हो रही थी, ताकि वो छोटे छोटे देशों को भी वैक्सीन प्रोवाइड करा पाएँ जो अदरवाइज नहीं खरीद पाते वैक्सीन। तो इनका लक्ष्य है दो बिलियन वैक्सीन डोजेज इस साल के अंत तक डिस्ट्रीब्यूट कर देना। तो ये पॉइंट एग्जाम्पल है, कितना इनका टारगेट है, कौन फंड कर रहा है और क्या गावी इसकी मेंबर है, गावी इसकी मेंबर है, यूनिसेफ इसकी मेंबर है, सी पी आई इसकी मेंबर है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसकी मेंबर है। तो ये इनका लक्ष्य ऐसा है कि भाई हम किसी भी देश को ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा पॉपुलेशन जब तक वो सारे देश वैक्सीनेट नहीं करने कर, कर देते हम तब तक किसी को ज़्यादा नहीं करने देंगे। मतलब इस वैक्सीन प्रोग्राम के अंदर अलग अलग देशों को वैक्सीन मिल रही है। तो कोई भी देश बीस परसेंट से ऊपर अपनी जनसंख्या को वैक्सीनेट तब तक नहीं करेगा जब तक बाकी जो देश है उनके भी बीस बीस परसेंट जनसंख्या पूरी ना हो जाए। यानी आपको टॉप लेवल बीस परसेंट तक की जनसंख्या को ही वैक्सीनेट करने के लिए पहले ये वैक्सीन प्रोवाइड करेगा कि जब तक बाकी देश की बीस बीस परसेंट जनसंख्या ना हो जाए तब तक। याद रखिए कोवैक्स प्रोग्राम उन देशों के लिए है जो अफोर्ड नहीं कर पा रहे, जिनकी मदद ले रहे हैं। यूएस, ने बहुत से देशों का लोगों को करा लिया है, UK, Israel, even India, China, Russia, ऐसे देश इसमें पार्ट नहीं है क्योंकि वो खुद ही एडमिनिस्टर कर रहे हैं। तो ये बाकी देशों की यहाँ बात हो रही है, तो आपके अंदर डाउट आ सकता है कि अच्छा कोई देश रिसीव नहीं करेगा तो अमेरिका ने कैसे कर लिया ज़्यादा। So America is like a donor, right, वो पहले से खरीद के बैठे हैं। Important news is about BRICS astronomy working group, जो इंडिया ने सातवां ब्रिक्स का अभी एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप होस्ट किया है, जो कि ऑब्वियसली किसके अंतर्गत, science technology innovation track of BRICS 2021 के अंतर्गत। तो ये नेचुरल सी बात है, आपको पता ही होना चाहिए कि ये ब्रिक्स के अंदर कौन सी कंट्रीज हैं, which is Brazil, Russia, India, China and South Africa, जो पहले कॉन्सेप्चुअलाइज हुआ था ब्रिक के रूप में, एस बाद में आया इसमें। ब्रिक वो कंट्रीज थी जो बहुत तेज़ी से डेवलप कर रही थी, और एक ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे ओनील, उन्होंने ऐसा बोला था कि ये चार कंट्रीज़ जो हैं बहुत अच्छे से डेवलप करी, तो उसी को, उसी से प्रेरणा लेके इन चारों कंट्रीज़ ने मिलकर बैठ के बात करना शुरू किया था, और बाद में उसमें साउथ अफ्रीका को भी जोड़ दिया गया था, फिर ये ब्रिक्स बन गई थी। और ब्रिक्स का काम क्या है कि भाई ये ऐसी डेवलपिंग कंट्रीज़ है जो बहुत तेज़ी से विकास कर रही हैं, और ये चाहती हैं कि इनका भी स्टेक जो बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक या फिर आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, जहाँ पे इनका शेयर इन सभी का बहुत कम है, चाइना, इंडिया, ब्राज़ील, रशिया और साउथ अफ्रीका, ये बड़ी इकोनॉमीज है, तेज़ी से विकास कर रही हैं, लेकिन इनको उतना शेयर नहीं दिया जा रहा ग्लोबल रिसोर्सेज में। इंडिया से ज़्यादा शेयर अगर इटली के पास होगा तो भाई अन्याय ही है ना, तो उस तरह की बातें हैं। तो इन लोगों ने मिलकर एक नया इंस्टीट्यूशन सेटअप किया, चाहे उसमें नेशनल डेवलपमेंट बैंक की बात हो या और फाइनेंशियल मैकेनिज्म जो ये बना रहे हैं। तो ये हो गई इसकी बात। तो पहली बात, अब ये एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप है क्या? ये साइंस के पांच थीमेटिक एरियाज इन्होंने डिसाइड किए हैं जहाँ लोग मिलकर कोलेबरेट या बात करने की कोशिश करेंगे। तो उसमें से एक है एस्ट्रोनॉमी, जो कि स्टैब्लिश किया गया था 2015 में। तो ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप 2015 में स्टैब्लिश किया गया था। अभी इसमें इंडिया में इस पर वर्किंग ग्रुप की का कॉन्फ्रेंस हुआ था, मीटिंग हुई थी, राइट। तो अगला पॉइंट आता है कि इस मीट से क्या निकलता है बाहर। तो ये बता रहे थे कि भाई टेलीस्कोप्स मेंबर कंट्रीज में एक नेटवर्क उसका बनना चाहिए ताकि रीजनल डेटा नेटवर्क बन पाए इन देशों के बीच में। रीजनल डेटा नेटवर्क से क्या होगा, अगर अलग-अलग देशों की ऑब्जर्वेशन स्किल्स, अलग-अलग देशों के ऑब्जर्वेशन लेवल्स दूसरे होते हैं, वो साथ में आएंगे, उसको टैली करके एक बेहतर डेटा स्ट्रक्चर डिराइव कर पाएंगे, जो उनको बाद में डिस्कवरीज में और साइंस स्पेसिफिकली एस्ट्रोनॉमी के क्षेत्र में आगे और रिसर्च करने में मदद करेगा। तो ब्रिक्स के बारे में बेसिक जानकारी मैं पहले ही दे चुका हूँ, और इसकी चेयरमैनशिप किसके अंदर रहती है, ये एक बॉन्ड पॉइंट छूट गया था, जो ये मूव करती रहती है कंट्री टू कंट्री। जैसे ब्रिक्स है तो पहले ब्राज़ील, फिर रशिया, फिर इंडिया, फिर चाइना, इस तरह मूव करती है। 2020 में जो ट्वेल्थ एनुअल ब्रिक्स समिट थी वो रशिया ने होस्ट की थी, जिसका थीम था global stability, shared security and innovative growth. और 2021 की इंडिया ने होस्ट की है या करने वाली है सॉरी, जिसमें जो थीम होगी वो होगी intra BRICS cooperation for continuity, consolidation and consensus. तो हमारे देश में हो रही है तो हमें ये तो पता होना चाहिए कि अच्छा इस बार की ब्रिक्स की थीम क्या है। इससे पहले गोवा में क्या इसकी थीम हुई थी, सॉरी गोवा में इसकी मीटिंग हुई थी, अब कुछ याद है वहाँ कुछ कुछ साइन हुआ हो या कुछ स्पेशल किया था गवर्नमेंट ने?
आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सेवनटीन प्लस वन प्रोजेक्ट के बारे में। तो सेवनटीन प्लस वन प्रोजेक्ट पहले है क्या, ये देख लेते हैं। तो वन इसमें है चाइना जिसने प्रोजेक्ट शुरू किया था, और बाकी सत्रह यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ मोस्टली, जिसके साथ कोशिश की थी चाइना ने कि वो एग्रीमेंट करेगा और एक बी आर आई जो उनका कॉरिडोर बन रहा था, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो बनाने की कोशिश चाइना कर रहा था, उसके अंतर्गत इस पूरे रीजन को जोड़ेगा ताकि कोऑपरेशन बढ़े सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ और बीजिंग के बीच में। और इसमें जितनी कई सारी ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ हैं जो ज़्यादा अभी तक वेस्टर्न यूरोपियन स्टैंडर्ड पे नहीं जी रही हैं, मतलब उनका लेवल ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट उतना नहीं है, जैसे लैटविया, हंगरी, एस्टोनिया, बल्गेरिया जैसी कंट्रीज़। तो इन्होंने फोकस किया था कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट रन करेंगे। और जैसे हमें पता है कि जब भी कोई railway line infrastructure project China run करती है तो हमेशा सामने वाली कंट्रीज़ को डेट ट्रैप में फंसाने की कोशिश करती है। तो डेट ट्रैप का डर होता है लोगों को, और ऑब्वियसली रशिया और अमेरिका का अमेरिका का स्पेसिफिकली प्रेशर रहता है कंट्रीज़ के ऊपर कि आप ना जाएं चाइना के साथ। हालांकि चाइना इतना ज़्यादा सस्ता लोन देता है, इतनी ज़्यादा बातें अच्छी करता है और इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करता है कि कंट्रीज़ में फंस जाती हैं। तो रिसेंटली अभी न्यूज़ ये आई थी कि एक कंट्री ने से हाथ पीछे खींच लिया है, वह है लिथुआनिया। अब इन्होंने हाथ क्यों पीछे खींचा कि भाई क्योंकि इन्हें लग रहा है कि शायद ये डेट ट्रैप डिप्लोमेसी में फंस जाएं। और इसके अंदर जो ये न्यूज़ है इसमें हमें ये देखना पड़ेगा कि इसमें बारह यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, ईयू मेंबर कंट्रीज़ और पांच बाल्कन कंट्रीज़ हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि हमने ये बात करें तो ग्रीस को आप कहाँ रखेंगे, तो Greece is a member of this project. तो ऐसी कोई कंट्री जिसको आप नॉर्मली एसोसिएट नहीं करते हैं ईस्टर्न यूरोप या सेंट्रल यूरोप से, अगर वो देश आपको दिख रहा है जो आपको ऑप्शन में फंसा सकता है, जैसे ग्रीस यहाँ पे आपको दिख सकता है जो फंसा सकता है, आपको लगा ग्रीस तो भाई पिग्स के अंदर भी आता था, यूरोपियन यूनियन ने वहाँ तो हेल्प भी करी थी, तो इसमें तो कई सारे देश हैं यूरोपियन मेंबर्स हैं, लगभग बारह ऐसे देश हैं जो ईयू मेंबर स्टेट्स हैं। तो इसलिए ऐसी कंट्रीज जो थोड़ी आपको आउट ऑफ द बॉक्स लगे उसको याद जरूर कर लीजिए। सेवनटीन प्लस वन प्रोजेक्ट के अंदर जो देश जिसने हाथ पीछे खींचे वो ये रहा, इसके आसपास बेलारूस है, पोलैंड है, यूक्रेन है, रशिया का के पास है बिल्कुल ये। तो ये सारी कंट्रीज एक बार आप यूरोप के मैप पे एटलस पे इसको देख लें ताकि आपको रिवाइज ठीक से हो जाए। We move to next point which is World Health Assembly. हाल ही में जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एग्जीक्यूटिव बॉडी है उसकी मीटिंग हुई थी और अभी इंडिया उसको लीड कर रहा है, हेड कर रहा है। तो ऑब्वियसली इंडिया के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने इसको हेड किया था, चेयर किया था। तो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली क्या होती है? असल में डिसीजन मेकिंग बॉडी है डब्ल्यू एच ओ की, जो हर साल वर्ल्ड हेल्थ असेंबली एक बार बैठती है जनेवा में, और इसका काम होता है कि क्या एजेंडा है डब्ल्यू एच ओ का, एग्जीक्यूटिव बोर्ड क्या फैसले लेगी, क्या क्या अभी क्योंकि कोरोना का टाइम है तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है, और तो क्या पॉलिसीज़ आने वाली हैं, कौन से डायरेक्टर जनरल अपॉइंट होंगे, क्या क्या पॉलिसीज़ है, फाइनेंशियल रिव्यू अप्रूवल होगा उसके बारे में। तो एग्जीक्यूटिव बोर्ड के अंदर चौंतीस मेंबर होते हैं जो हेल्थ सेक्टर से ही आते हैं, और क्योंकि डिसीजन और पॉलिसीज़ डिसाइड करनी है तो एक्सपर्ट्स होते हैं अपने अपने इलाकों में, और हर साल इसकी जो चेयर है वो मूव करती है अलग अलग रीजनल ग्रुप्स के बीच में।
और साल में दो बार ये मीटिंग होती है। इतना पता होना चाहिए हमें क्या करती है और अभी इंडिया के इसके हेल्थ मिनिस्टर इसके हेड थे।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल यूएई के गोल्डन वीजा के बारे में है। अभी हाल ही में बॉलीवुड एक्टर संजय दत्त को यह वीजा दिया गया है यूएई की सरकार के द्वारा। समझेंगे ये क्या है पूरा मामला। बिफोर that आप लोकेशन देखिए यूएई की। ये है इंडिया, यहाँ आपको पाकिस्तान दिख रहा है, ये अफगानिस्तान, ये है ईरान, यहाँ पे ओमान है, ये है यमन। ये कंट्री जिसका नाम यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, मैं लिख देता हूँ, यही है यूएई। इन्होंने नागरिकता दी है अभी संजय दत्त को। समझिए ये है क्या। 2019 से ही यूएई ने लॉन्ग टर्म रेसिडेंस वीजाज देने शुरू किए हैं कुछ एमिनेंट लोगों को, ऐसे लोगों को जिनसे फायदा हो सकता है यूएई को। वो वहां पर जाके लंबे समय तक रह सकते हैं, काम कर सकते हैं, इवन पढ़ाई भी कर सकते हैं। अगर वो वहां पर कोई बिजनेस खोलना चाहते हैं तो उन्हें यूएई के स्पॉन्सर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और उनके बिजनेस पर 100% उन्हीं की ओनरशिप होगी अगर उनके पास गोल्डन वीजा है तो। गोल्डन वीजा अगर ऑफर कर रहा है यूएई तो इसका मतलब क्या है? इस वीजा को पाने वाला व्यक्ति एक लंबे समय तक वहां पर रह सकता है, 5 से 10 साल तक आसानी से आ जा सकता है, समस्या नहीं होगी। किसे मिलता है ये वीजा? इन्वेस्टर्स को, एंटरप्रेन्योर्स को, इंडिविजुअल्स जिनके पास बहुत बढ़िया टैलेंट है, रिसर्चर्स को, मेडिकल प्रोफेशनल्स को, साइंटिफिक और नॉलेज फील्ड में जिसने बहुत अच्छा काम किया है, या फिर बहुत अच्छी क्वालिटी के स्टूडेंट्स को। बेनिफिट क्या होता है? अगर कोई व्यक्ति ये वीजा अवेल कर लेता है तो उसे यूएई की गवर्नमेंट इंश्योर करती है कि वो आसानी से यूएई में जाके रह सकते हैं, वहां पर जो भी फ्यूचर प्लान्स हैं उन्हें एग्जीक्यूट कर सकते हैं, बिजनेस अच्छा फैला सकते हैं, रिसर्च में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। So that was all about golden visa. ये हेडिंग यहाँ पे गलत लिखी हुई है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नैम के बारे में है। नाम सुना है ना, नॉन अलाइंड मूवमेंट। अभी हाल ही में जो union minister for health and family welfare हैं इंडिया के, उन्होंने वर्चुअली पार्टिसिपेट किया एक मीटिंग में। ये मीटिंग थी नैम कंट्रीज के जो हेल्थ मिनिस्टर्स हैं उनकी। चूंकि कोविड का मामला चल रहा है तो सभी ग्रुप्स आपस में कोऑपरेट कर रहे हैं हेल्थ के सेक्टर में, एज वेल एज नैम। जो नैम है इसके बारे में बात करें तो ये 120 डेवलपिंग कंट्रीज का एक ग्रुप है जो उस समय किसी ब्लॉक के साथ फॉर्मली अलाइन नहीं होना चाहते थे। किस समय और किस ब्लॉक के साथ? एक्चुअली में हम बात कर रहे हैं कोल्ड वॉर एरा की, जहां दुनिया दो गुट में बट गई थी। एक ओर था यूएसए और दूसरी ओर था यूएसएसआर, सोवियत संघ जो आज का रूस है। ये दोनों देश प्रयास कर रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा देश इनके खेमे में आ जाएं। तो एक ग्रुप ऐसा खड़ा हुआ जिसने ये कहा कि हम किसी भी तरफ नहीं जाएंगे। वो ग्रुप था नैम, नॉन अलाइंड मूवमेंट, उसी की हम बात कर रहे हैं। अगर आप इसके इंपॉर्टेंस समझें तो यूनाइटेड नेशंस के बाद ये दुनिया का सबसे बड़ा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें देशों की संख्या बहुत ज्यादा है, मतलब 120 देश, आप समझ रहे हैं ना। ये जो मूवमेंट था वो 1950s में ओरिजिनेट हुआ, जब दुनिया पोलराइज हो रही थी। कुछ लोग यूएसए की ओर जा रहे थे, कुछ लोग यूएसएसआर की ओर, यानी कि एक खेमा कम्युनिस्ट बन रहा था, दूसरा कैपिटलिस्ट बन रहा था। लेकिन ये एक दूसरी दिशा में गए।
इसका उद्देश्य ये था कि उन देशों की आजादी बनी रहे, सॉवरेंटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, इन सभी देशों की सुरक्षित रहे। फर्दर ये भी चाहते थे कि जो इंपीरियलिज्म, कॉलोनियलिज्म, नियो कॉलोनियलिज्म, जो इकोनॉमिक कॉलोनियलिज्म आज आप बोलते हैं या जो कल्चरल कॉलोनियलिज्म है उसकी बात कर रहे हैं, racism, foreign aggression, occupation, domination, hegemony में इंटरफेरेंस, इससे वो बच सकें, क्योंकि ये ब्लॉक्स ये सभी समस्याएं क्रिएट कर रहे थे। फर्दर इसको बनाने की प्रक्रिया कब शुरू होती है? 1955 में एक बांगडुंग कॉन्फ्रेंस हुआ था, वहां पे कुछ देश बैठे, उन्होंने ये कहा कि हम एक ऐसा ग्रुप बनाते हैं जिसमें हम किसी के साथ अलाइन ना हो, हमारे प्रिंसिपल्स अच्छी तरीके से चलते रहें। हालांकि नैम उस समय नहीं बना, नैम बना उसके छठे साल 1961 में बेलग्रेड में। बेलग्रेड कहाँ है? यूगोस्लाविया में। जब इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया तो 5 लोगों का इसमें की रोल था, और आपको जानकर अच्छा लगेगा कि उसमें हमारे honourable former prime minister Jawaharlal Nehru ji भी थे। तो 5 लोग थे जिसमें जवाहरलाल नेहरू जी तो एक हो गए, दूसरे घाना के प्रेसिडेंट, तीसरे इंडोनेशिया के, चौथे इजिप्ट के और पांचवें यूगोस्लाविया के। और यूगोस्लाविया में ही इसे बनाया भी गया था। इसके 5 बेसिक प्रिंसिपल थे। म्यूचुअल रिस्पेक्ट करेंगे सभी की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और सॉवरेंटी की, किसी के खिलाफ एग्रेशन नहीं करेंगे, लड़ाई नहीं करेंगे, एक दूसरे के डोमेस्टिक अफेयर्स में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, म्यूचुअल बेनिफिट और इक्वलिटी की बात करेंगे और पीसफुली एक दूसरे के साथ रहेंगे। जो नैम था उसने इंडिपेंडेंट कंट्रीज को एक नया प्लेटफॉर्म दिया कि वो बाहरी हस्तक्षेप से बचकर अपनी ऑटोनॉमी को इंश्योर कर सकें, और वर्ल्ड पीस और प्रॉस्पेरिटी के लिए इन्होंने एक यूजफुल रोल भी प्ले किया। तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.